हेलो दोस्तों, नमस्कार। SM career channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले बहुत ही पॉपुलर शेयर से रिलेटेड, जिसका नाम है DMart। यस दोस्तों, DMart से जुड़ी हुई बहुत कुछ डाउट्स भी है आपसे, मतलब दिमाग में OFS से रिलेटेड ऑफर फॉर सेल जो हुआ था, सारे डाउट्स को यहाँ पे मैं क्लियर करने वाला हूँ। क्या आप लोगों ने यहाँ पे होल्ड करना चाहिए, आप लोगों ने एग्जिट हो जाना चाहिए, सारी चीज़ें यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ। जैसे मैंने टाइटल में आप लोगों को बताया कि DMart का शेयर ये कब तक भाग सकता है, मतलब इसकी जो पॉसिबिलिटी है, जो ये तेज़ रफ्तार से भाग रहा है, वो कब यहाँ पे कम हो सकती है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि उससे पहले अगर आप DMart का शेयर खरीद लेते हो तो आप लोगों के लिए वो अच्छा खासा ज़रूर हो सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे नॉर्मल DMart के शेयर के ऊपर। सबसे पहले अगर आप आज के दिन का परफॉर्मेंस देखेंगे एवेन्यू सुपरमार्ट का, तो बहुत ही शानदार था। ऑफर फॉर सेल अभी ख़त्म हो चुका है, सभी लोगों को पता है। यहाँ पे रिटेल कैटेगरीज को भी यहाँ पे अलॉटमेंट मिल चुकी होगी। सो 1.11% की जंप हम लोगों को ऑफर फॉर सेल के बाद भी यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो बहुत ही अच्छी बात है। 26 रुपये की जंप अभी यहाँ पे हो चुकी है एंड जो क्लोजिंग है 2365 पे हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि जो रीज़न है क्यों DMart का शेयर अभी भी यहाँ पे ज़्यादा पॉपुलर रह सकता है, क्यों यहाँ पे और भी ज़्यादा बाइंग हो सकती है, ऐसा क्यों, उसका रीज़न मैं थोड़ी देर बाद में बताऊंगा। बट सबसे पहले जो मैक्सिमम डाउट आ रहे वो है ऑफर फॉर सेल से रिलेटेड। सो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को प्रैक्टिकल जब आप करते हो तो सीखने को मिली होगी। तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें हैं मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ जिससे आप लोगों के डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो आप सभी लोगों को पता है कि जो फ्लोर प्राइस था 2049 पे था, ये मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं, मैं आप लोगों को उस साइट के ऊपर ही लेके जाना चाहता हूँ। आप देख सकते हो ऑफर फॉर सेल पे ऊपर आ चुका, बट यहाँ पे एक्टिव इशू कोई भी नहीं है, तो आप लोगों को कोई भी डिटेल देखने को नहीं मिलेगा। तो अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे पास्ट इश्यूज। सो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ये देखिए DMart से रिलेटेड आप लोगों को सबसे पहले इशू देखने को मिलेगा, एवेन्यू सुपरमार्ट ऑफर डेट से रिलेटेड ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे पढ़ने को मिलेंगी। जहाँ पे अगर आप देखोगे फ्लोर प्राइस जो कि सेट किया गया था 2049 के ऊपर, एंड अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं नंबर्स ऑफ टाइम कितना ये ओवर सब्सक्राइब, लगभग 3.40 ये ओवर सब्सक्राइब हो चुका था, ये भी हम लोगों ने यहाँ पे कंसिडर कर लिया था। अभी आ जाते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर, ये है 2316 अलॉटमेंट प्राइस। यस, बहुत सारे लोगों ने ये कहा है सर हम लोगों को ये 2316 पे यहाँ पे अलॉट हो चुका है। यस दोस्तों, ये अलॉट इसलिए हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो अलॉटमेंट प्राइस के ऊपर ये आप लोगों को मिल चुका है। अभी जो कन्फ्यूजन हो रहा है वो मैं यहाँ पे दूर कर देता हूँ। सबसे पहली बात, दो टाइप के आप लोगों के ऑर्डर्स होते हैं। सबसे पहले 2049 ये एक लेवल था एंड जो सेकंड अलॉटमेंट प्राइस रहती है हम लोग कह सकते हैं ये बाद में एक्सचेंज डिसाइड करता है कि कौन से प्राइस पे ये आप लोगों ने देनी चाहिए, जहाँ पे मैक्सिमम बिडिंग की हम लोग बोल सकते हैं पॉसिबिलिटी होती है। सो जिन भी लोगों ने 2049 खुद टाइप करके वहाँ पे अप्लाई किया होगा तो शायद से उन लोगों का क्या हो चुका होगा, रिजेक्ट हो चुका होगा। एंड जो लोग पूछ रहे थे सर हम लोगों को नहीं मिला, हम लोगों ने अप्लाई किया था, तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो मैक्सिमम बिडिंग थी क्लोजिंग यहाँ पे जो अलॉटमेंट से रिलेटेड वो 2316 की थी, जिसको हम लोग कट ऑफ प्राइस बोलते हैं। सो यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं जब आप OFS में अप्लाई करने जाते हैं। एक होते हैं हम लोगों का लिमिट ऑर्डर, आप सभी लोगों को पता है। सो लिमिट में अगर आप लोगों को लगाना था सो 2049 के नीचे आप नहीं लगा सकते, आप 2049.10 लगा सकते थे, 2049 भी लगा सकते थे, 2049.50 लगा सकते हैं या फिर 2100 लगा सकते थे, बट 2049 के नीचे नहीं लगा सकते थे। सो बहुत सारे लोगों ने लिमिट ऑर्डर नहीं लगाया होगा, जो कि आप लोगों का कुछ कुछ लोगों का फर्स्ट एक्सपीरियंस होता है, या फिर आप लोगों ने खुद ट्राई किया होगा तो लिमिट ऑर्डर रहता है वो सेट नहीं किया होगा। सो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक ऑप्शन होता है, वो होता है cut off. So cut off मतलब वहाँ पे जो लेवल रहता है, यहाँ पे अलॉटमेंट प्राइस मतलब जो डिसाइड किया गई एक्सचेंज 2316 जो लेटर ऑन हम लोगों को देखने को मिला, जहाँ पे मैक्सिमम बाइंग के लेवल्स थे, तो यही लेवल पे वहाँ पे सेट हो गया एंड इस लेवल पे बहुत सारे लोगों को मिल चुका होगा। सो सबसे पहले यही कहना चाहता हूँ, कोई आपके साथ धोखा नहीं हुआ है, ये ऐसा ही होता है दोस्तों ऑफर फॉर सेल में, जहाँ पे सबसे ज़्यादा बिडिंग, वरना अगर आप देखोगे तो 2049 पे सभी दुनिया ही लगा लेती, बट इतना नीचे नहीं जाएगा क्योंकि DMart की वैल्यू बहुत ही बहुत ही ज़्यादा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। जो एक्सपर्ट से जो बातें सामने आ रही थी वो आ रही थी 2312 के आसपास, बट अभी आप देख सकते हो 2316 मतलब उसी के आसपास हम लोगों को ये अलॉटमेंट प्राइस देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ अभी आप देख सकते हो, जितने भी लोगों ने यहाँ पे अलॉटमेंट के लिए जाए होंगे सो 2316 पे उन लोगों का DMart का शेयर यहाँ पे मिल चुका होगा। सो वापस मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि DMart का शेयर अगर आप लोगों को मिला, ये बहुत बड़ी बात है। अभी भी कह रहा हूँ, ये आगे आने वाले फ्यूचर में बहुत ही तेज़ दौड़ने वाला शेयर है, 3000 के भी ऊपर जाएगा। एंड अगर आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि सर ये तो बहुत ही गलत चीज़ हो गई, 2316 पे तो नहीं मिलना चाहिए था, सो आप चाहे तो अभी भी एग्जिट कर सकते हो। आज भी DMart का शेयर ने एक अच्छा खासा बाउंस बैक दिखा दिया है, बट अब 2316 अगर आप लोगों को यहाँ पे शेयर वो मिल चुका है एंड करंट प्राइस अगर आप देखोगे तो 2365 पे ये चल रहा है। सो अभी भी आप इसको बेच दोगे तो आप लोगों को प्रॉफिट होगा, कोई नुकसान नहीं हो सकता। बट ऐसी थिंकिंग बहुत ही गलत है, मैं वापस कह रहा हूँ दोस्तों, ये स्टॉक आगे जाके 3000 से भी ऊपर दौड़ने वाला है, बट उसके लिए वक्त लगेगा। अगर आपको लगता है कि आज ही आप लोगों ने बीज बो दी है एंड कल जाके वो फल आप लोगों को बड़ा होकर ट्री बनेगा और आप लोगों को फल देगा, तो ये कोई एक दो दिन की प्रोसेस नहीं होती, उसके लिए वक्त लगता है। सो हमेशा याद रखना, लॉन्ग टर्म निवेशक अगर आप बनते हो तो आप लोगों को पेशेंस के साथ होल्ड करना है, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। आप लोगों ने बहुत ही एक अच्छा शेयर आपके पोर्टफोलियो में आ चुका है। बहुत सारे लोग डराने की कोशिश तो जरूर करेंगे, महंगा खरीदा है, ये खरीदा है, ऐसा कभी भी नहीं होता है दोस्तों। वापस कह रहा हूँ, जब हम लोग सोने की बात करते हैं, सोना मतलब गोल्ड की बात, सो एक ज़माना ऐसा था कि सोना 25,000 को भी महंगा लगता था, उसके बाद 30,000 को भी महंगा लगता था एंड अभी 40,000 को भी महंगा ही लगता है एंड फ्यूचर में 50,000 को भी महंगा ही लगेगा। सो ये हमेशा ओवर बॉट जोन में ही चलने वाले शेयर है। आप बजाज फाइनेंस भी देख सकते हो, अगर आप ये सपना देखोगे कि बजाज फाइनेंस गिर के आप लोगों को आधे दाम में मिलेगा तो वो कभी भी नहीं होने वाला है। तो एवेन्यू सुपरमार्ट ये जो शेयर आपके सामने ओपन किया है वो भी उसी टाइप का शेयर है जो आगे जाके आप लोगों को 3,000, 4,000, 5,000 तक भी जाते हुए देखने को मिलेगा, बट उसके लिए वक्त लगेगा।
सो वापस DMart से रिलेटेड यही कहना चाहता हूँ, बहुत ही एक अच्छा खासा स्टॉक आपने अपने पोर्टफोलियो में सिलेक्ट किया है। अगर आप इसके फाइनेंशियल्स देखना चाहते हो, मैं कोई ऐसी बात ही नहीं कर रहा हूँ कि ख्याली पुलाव वाली, आप फाइनेंशियल्स देख लेना, मतलब कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे वो यहाँ पे देख लेना। थोड़ा सा ये यहाँ पे बफर हो रहा है, लोड हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये है कंपनी के फाइनेंशियल्स, मतलब ये year on year basis revenue company का बढ़ चुका है, देखिए लगभग 25%, नेट इनकम बढ़ चुका है 55%, डाइल्यूटेड EPS 57% की जंप, नेट प्रॉफिट मार्जिन लगभग 25% की जंप, ऑपरेटिंग इनकम 27% की जंप। ऐसे शेयर को बेचने वाला मुझे तो ऐसा लगता है कोई तो बेवकूफ़ी रहेगा। हाँ, आप प्रॉफिट में बेच सकते हो, बट अगर आप कोई ऐसा किसी को लग रहा है कि लॉस में, क्योंकि मेरे पास एक ऐसी कमेंट आ गई, सर मुझे ये शेयर मिल गया 2316 जो उसका अलॉटमेंट प्राइस था, एंड उसके बाद वो शेयर नीचे आया था, तो क्या इसमें मैं बेच दूँ? इतनी जल्दी, इतनी जल्दबाजी, इतना इम्पेशेंट रहना Stock Market में ऐसे लोगों के लिए बहुत ही घातक रहता है। सो वापस कह रहा हूँ कि जो बड़े बड़े लोग, वॉरेन बफेट जी भी कहते हैं, अगर आप किसी शेयर में 10 साल के लिए रहने की नहीं सोच सकते तो ऐसे शेयर को आपने 10 मिनट के लिए भी नहीं खरीदना चाहिए। वापस कह रहा हूँ, ये मेरे खुद की बातें नहीं है, आप वॉरेन बफेट जी की बातें भी सुन सकते हो। सो वापस कह रहा हूँ, आप लोगों ने कोई टेंशन नहीं लेना चाहिए, बहुत ही अच्छा शेयर आप लोगों ने अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लिया है। एंड जैसे हम लोगों ने स्ट्रैटेजी भी डिस्कस की थी कि 50% आपके पास जितना भी अमाउंट है 50% आप OFS के लिए जा सकते हो। जो भी भाव पे आप लोगों को मिलेगा, आप लोगों ने देख लिया कट ऑफ डेट जिन लोगों ने डिसाइड किया था उनको वो मिल गया, जिन लोगों ने लिमिट लगाया होगा बहुत ही नीचे तो उन लोगों को शायद से रिफंड आएगा। सो यही कहना चाहता हूँ, 50% आप लोगों का लग चुका है। अभी ये स्टॉक कितना भी नीचे आ जाए, कितना भी नीचे आ जाए, अगर वो फॉर एन एग्जांपल हम लोग पकड़ के चलते हैं, अगर वो 2000 भी आ जाता है, सो आप वो बैलेंस 50% वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, तो आप लोगों का प्राइस जो एवरेज होएगा वो बहुत ही शानदार प्राइस हो जाएगा। एंड उसके बाद हम लोगों को कोई बाइंग नहीं करनी है, वैसे ही बैठ जाना है। बेस्ट एग्जाम्पल IRCTC, आप सभी लोगों को पता है IRCTC ने हम लोगों ने कितना ज़बरदस्त नीचे लेवल पर बाइंग किया था, 980 पे हम लोगों ने बाइंग किया था, उसके बाद हम लोगों ने 1380 पे बाइंग किया था। एंड आज आप देख सकते हो, उसके बाद बाइंग नहीं करना है, उसके बाद बैठ जाने का। जब सभी लोग उसमें खरीदारी करने को जाते हैं तभी नहीं खरीदने का, जब प्रेशर आ जाएगा, जब सारे लोग यही कमेंट करना शुरू कर देंगे क्या हम लोग इसमें से एग्जिट हो जाए, तब हम लोग जाके वहाँ पे बाइंग करेंगे। सो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ कि आप लोगों ने एक अच्छा खासा शेयर सिलेक्ट किया है, बट कोई तो आप लोगों को डराएगा, इसके कारण अगर आप उसको बेच देते हो तो वो बहुत ही गलत डिसीजन रहेगा। बट फाइनल डिसीजन आप ही के ऊपर रहेगा कि आप लोगों ने वो बेचना चाहिए या नहीं। तो चलिए दोस्तों, ये सारी बातें तो बोल दी मैंने, बट जैसे मैंने कहा कि DMart का शेयर ये और क्यों तेज़ भाग सकता है उसके ऊपर भी मैं अभी आने वाला हूँ। बट उससे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि DMart से रिलेटेड है। सबसे पहली बात DMart से रिलेटेड अगर हम लोग देखते हैं, यस दोस्तों, दिल्ली में भी अभी DMart की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे धमाकेदार एंट्री हो चुकी है, उसकी तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि ये अगर हम लोग बात करें रिटेल चेन वाली जो कंपनी है, एंड आप सभी लोगों को पता है अभी राधा किशन दमानी जी उनकी ये कंपनी जो कि अभी पूरे भारत के अगर हम लोग कहें कि जो धनी व्यक्ति होते हैं उसमें उनका रैंक 2 हो चुका है। कुछ ही दिन पहले वो 5th rank पे थे, अभी वो 2nd rank पे ऊपर आ चुके हैं। एंड येस, वो अभी दिल्ली में यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं। आप अगर न्यूज़ भी देखोगे सभी जगह यही देखने को मिलेगा।
कि DMart यहाँ पे सेट हो रहा है शॉप उनका दिल्ली में, ये रिपोर्टिंग के द्वारा आ चुकी है। जस्ट 54 मिनट 1 घंटा हो चुका है ये न्यूज़ को आके हुए। सो आप देख सकते हो ये पूरे इंडिया में इनका स्टोर फैलने वाला है एंड जब आप लोग 10 साल बाद देखोगे तो ये कंपनी बहुत ही बड़ी बन चुकी होगी। सो एक अच्छा खासा शेयर मैं वापस कह रहा हूँ कि आप लोगों ने अपने पोर्टफोलियो में खरीद लेके रख लिया है। सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए आपके पास, पी यानी पेशेंस होना चाहिए। जिनके पास पेशेंस नहीं है, मैं बहुत सारे लोगों को देख चुका हूँ ऐसे जिन्होंने बजाज फाइनेंस जैसा शेयर 1000 1000 1200 में निकाल दिया है एंड आज वो शेयर आप देख सकते हो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। सो यही है दोस्तों कि अगर आप अच्छे शेयर सिलेक्ट करते हो तो उतना ही आप लोगों ने उसको बहुत ही ज़ोरदार तरीके से होल्ड भी रखना चाहिए। तो चलिए दोस्तों हमारे वीडियो को क्लोज करने से पहले फाइनल उस रीज़न के ऊपर आ जाते हैं कि DMart का शेयर और क्यों एंड क्यों इतना तेज़ क्यों भाग रहा है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाने देना चाहता हूँ। ये हम लोग आ चुके हैं NSE के ऑफिशियल वेबसाइट पे। अगर आप यहाँ पे देखोगे किसी भी कंपनी को NSE के ऑफिशियल वेबसाइट पे ओपन करके बड़ी कंपनी, तो यहाँ पे आप लोगों को एक डेटा देखने को मिलता है जो मिसिंग है। यहाँ पे मैं एरो करके बता देना चाहता हूँ, अगर आप देखोगे तो वो मिसिंग है। वो कौन सा डेटा होता है? वो होता है FNO का डेटा, मतलब फ्यूचर्स एंड ऑप्शन चेन में दिखाता हूँ ना, यहाँ पे क्लिक करके वो DMart से रिलेटेड है ही नहीं। सो दोस्तों याद रखना, DMart जब तक FNO में नहीं आता है तब तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो DMart भागते ही रहेगा। उसके लिए वक्त लगेगा, ऐसी कोई गारंटी नहीं कि कल भी भागेगा परसों भी भागेगा, बट येस वो भागते रहेगा अगर जिस तरीके से अब तक वो भागते आते चला है। सो एक बार ये स्टॉक हम लोगों को FNO में एंट्री करते हुए देखने को मिल जाएगा, उसके बाद इसकी रफ्तार धीमी हो जाएगी, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है बाद में यहाँ पे हो जाता है सट्टा बाजार शुरू। सो जब तक ये स्टॉक FNO में है नहीं तब तक हम लोग कह सकते हैं इसकी जो रफ्तार है वो बहुत ही शानदार रहेगी। एंड उसके बाद ये FNO में आ जाने के बाद, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन में आ जाने के बाद हम लोग कह सकते हैं कि इसकी जो रफ्तार है वो धीमी हो जाएगी। सो उससे पहले जितना भी माल मिल रहा है, मुझे तो ऐसा लगता है कि आप लोगों ने उठाना चाहिए। फाइनल डिसीजन आप ही का रहेगा, मैं कोई फोर्स नहीं कर रहा हूँ, बट ये ज़रूर कह दूंगा कि जिन लोगों को भी OFS में शेयर मिल रहा है उन लोगों ने यहाँ पे होल्ड ही रखना चाहिए। अगर वो 2000 तक आ भी जाते हैं नीचे, अगर आ भी गए तो किसी को कंट्रोल नहीं रहता है प्राइस कितना गिरेगा, आ भी जाता है तो आप वहाँ पे एवरेज भी कर सकते हो। एंड अगर आपको लगता है कि आप लोगों ने बहुत महंगा खरीदा है तो अभी भी आप इसको बेच दोगे 2365 पे, तो कोई भी आप लोगों को लॉस नहीं होने वाला है। सो सारी चीज़ें आपके लिए यहाँ पे ओपन है, आप जो चाहे डिसीजन ले सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के दिन का परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। 18 फेब DMart का परफॉर्मेंस लगभग 38% तक की डिलीवरीज हम लोगों को यहाँ पे उठाते हुए देखने को मिल रही है। सो ऑफर फॉर सेल के बाद भी हम लोग कह सकते हैं थोड़ा बहुत यहाँ पे रिस्पॉन्स हम लोगों को ओपन मार्केट से भी देखने को मिल रहा है। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जितनी भी चीज़ें थी ऑफर फॉर सेल से रिलेटेड आपके जो डाउट्स थे वो मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिए। वापस आप लोगों को समरी के फॉर्म में बता देना चाहता हूँ, जिन लोगों ने खुद लिमिट ऑर्डर लगा के प्राइस सेट किया होगा तो उन लोगों के चांसेस बहुत ही रेयर रहे होंगे कि मतलब उनको लोगों को वो अलॉटमेंट मिल चुका होगा।
मैक्सिमम उन लोगों को रिफंड ही आ गया होगा। एंड जिन लोगों ने विदाउट लिमिट लगा दिया होगा तो उनको जो कट ऑफ डेट रहता है या फिर कट ऑफ रेट रहता है अलॉटमेंट प्राइस का, उस पर ही डायरेक्टली वो इशू हो जाता है, अलॉट हो जाता है। सो 2316 यही जो रेट था उसके ऊपर आप लोगों को मिल चुका होगा। वापस कह रहा हूँ, आप चाहो तो इसको होल्ड भी कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि आप लोगों ने महंगा खरीदा है कि इतने हाई रेट पे हम लोगों को क्यों मिला, तो आज भी अगर आप बेचोगे तो DMart का शेयर आप लोगों को नुकसान नहीं देने वाले, आज भी आप प्रॉफिट लेके निकल सकते हो। बट येस, मैं जैसे मैंने कहा कि मैंने तो यहाँ पे 50% मेरा लगा दिया था एंड अगर ये शेयर नीचे आ जाता है तो मेरा 50% मैं वापस अप्लाई कर दूंगा एंड उसके बाद इसको लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दूंगा। सो मेरा फाइनल कंक्लूजन, मैं तो यहाँ पे इस शेयर को करने वाला हूँ होल्ड, क्योंकि मुझे पता है कि आने वाले फ्यूचर में जिस तरीके से एक स्टॉक भाग रहा है ये बहुत ही अभी भी हम लोगों को सस्ते दाम में ही देखने को मिल रहा है। फाइनल डिसीजन आप ही करेगा। सो I hope, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। So that's it, thank you very much, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।